नमस्कार दोस्तों, मैं Pradeep Kumar Sarkar, welcome back to my channel garden rooftop nursery style. दोस्तों, मेरे सामने जो पौधा जो आप देख रहे हैं, देखिए ये जो फ्लावर है ये cockscomb flower plant है। तो आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा ब्लूमिंग, कितना अच्छा फ्लावर का कलर और कितना हेल्दी प्लांट है ये आप देख ही रहे हैं। तो दोस्तों, इसके ऊपर जो है कंप्लीट केयर टिप्स मैं आज आपसे शेयर करूंगा, तो बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और मेरे जो चैनल है garden rooftop nursery style, आप अगर न्यू विजिटर्स है तो ज़रूर इस चैनल को subscribe कीजिए, साथ में बेल आइकन और ऑल बटन भी प्रेस कीजिए, ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंचेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो cockscomb flower plant है, ये, ये जो है मैंने ग्रो नहीं किया, ये अपने आप गार्डन पे ग्रो हुआ है। तो एक बहुत ही लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है और एक बार अगर आप इसको गार्डन पे ऐड कर लेंगे तो ये आपके गार्डन पे बना रहेगा सालों साल। तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ कहाँ ये ग्रो हो रहा है। आपको मतलब कोई मेहनत नहीं करना पड़ेगा इसका सीडलिंग्स मतलब तैयार करना, या तो सीड कलेक्शन करना, या तो, या तो आपको पौधा लाना खरीद के। हर सीज़न में आपके गार्डन पे ये अपने आप हाँ, मतलब कहीं ना कहीं ग्रो हो जाता है। तो दोस्तों ऐसे मतलब देखिए कितना अच्छा जो इसका लुक्स है, तो बहुत ही अच्छा फ्लावर और ये बहुत दिनों तक ये इसमें टिका रहता है। और उसके बाद जो है जब ये ख़राब भी होता है तब भी इसका कलर जो है मतलब ऐसे ही रहता है। तो धीरे धीरे जो है थोड़ा सा मतलब फेड हो जाता है, लेकिन फिर भी मतलब अच्छा लगता है ये जब ये ख़राब भी हो जाता है। तो दोस्तों ये जो प्लांट है तो इसके लिए जो रिक्वायरमेंट्स है, ये सॉइल जो है एक तो वेल ड्रेन्ड सॉइल होना चाहिए और इसमें न्यूट्रिएंट्स होना चाहिए। मतलब आपको जो है सॉइल को थोड़ा सा रिच बनाना है। अगर आप इस सीडलिंग्स को ग्रो करते हैं तो उस सॉइल को जो है शुरू में थोड़ा सा रिच बना दीजिए, थोड़ा सा न्यूट्रिएंट्स उसमें डाल दीजिए ताकि ये दोबारा जो है आप इसको कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये, ये सॉइल तो वेल ड्रेन्ड होना चाहिए। तो सॉइल मिक्सचर ऐसे बनाइए ताकि ये वेल ड्रेन्ड हो। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है वो सनलाइट की मैं बात करता हूँ। ये सनलाइट ये एक सन लवर प्लांट है, तो फुल सन या तो पार्टली शेडेड एरिया में आप इसको ग्रो कर सकते हैं, लेकिन फुल सन जो है कम से कम छः सात से आठ घंटा अगर सन इसको मिल जाता है तो ये जो पौधा है ये बहुत ही हेल्दी रहता है और बहुत ही अच्छा ब्लूमिंग करता है। तो ये जो है मैंने फुल सन में इसको ग्रो किया। जब मैंने देखा ये जो छोटा सीडलिंग जब इसका ग्रो हुआ था तब से मैं इसको केयर कर रहा हूँ, तब से जो है इसको देखभाल कर रहा हूँ। तो इसको फुल सन में भी मैंने रखा और देखिए कितना अच्छा जो है ये हेल्दी बना हुआ है और कितना अच्छा इसका फ्लावरिंग चल रहा है। तो दोस्तों इसका जो है सनलाइट आप छः से सात घंटा भी अगर आप इसको दे देंगे तो फिर ये बहुत ही अच्छा हेल्दी बनता है और बहुत ही अच्छा इसमें फ्लावरिंग होता है। दोस्तों नेक्स्ट जो है वाटरिंग का, तो वाटरिंग का ध्यान दीजिए। ये थोड़ा सा जो सॉइल है ये मॉइस्चर का मॉइस्चर मेंटेन रखना, वो थोड़ा सा सॉइल जो है मॉइस्चर मेंटेन रखिए, रेगुलर बेसिस पे इसको वाटरिंग दीजिए, लेकिन ओवर वाटरिंग से दूर रहिए। ओवर वाटरिंग करेंगे तो फिर ये जो है पौधा ये सड़ ये सड़ सकता है, इसका रूट्स गल सकता है या तो स्टेम भी इसका जो है वो गल सकता है। तो इसीलिए जो है ओवर वाटरिंग मत कीजिए। नेक्स्ट जो है फर्टिलाइज़र, आप जो शुरू में जो फर्टिलाइज़र आप थोड़ा सा इसको ज़्यादा करके दे देंगे, जो भी फर्टिलाइज़र आप जैसे वर्मी कंपोस्ट या तो काउडंग मैन्योर, नीम खली, थोड़ा सा बोन मिल, जो भी फर्टिलाइज़र जो है आप इसको पहले शुरू में अगर इसके साथ सॉइल के साथ मिक्स करके इसको ग्रो करेंगे तो उसके बाद जो है एक आध बार आप थोड़ा सा लिक्विड फर्टिलाइज़र इसको दे दीजिएगा तो फिर ये बहुत ही अच्छा मतलब इसका फ्लावर बहुत दिनों तक टिका भी रहता है, हेल्दी भी रहेगा और अच्छा शाइन भी करेगा और तो कलर जो है फ्लावर का वो भी बहुत ब्राइट आएगा। तो इसलिए बीच में जो है आप एक आध बार इसको जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है इसका पेस्ट का प्रॉब्लम। दोस्तों ये जो प्लांट है ये पेस्ट फ्री प्लांट है, ऑलमोस्ट पेस्ट फ्री प्लांट है। तो हो सकता है जो है थोड़ा सा इसको फंगस का प्रॉब्लम हो सकता है अगर आप इसको वाटरिंग वो ओवर वाटरिंग कर देते हैं, एक फ्लावर में ही मतलब गार्डन का शोभा ब्यूटी जो है वो, वो बढ़ा देता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जो जानकारी ये cockscomb के बारे में मैंने बताया आपको, अगर अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप न्यू विजिटर्स हैं तो ज़रूर इस चैनल को subscribe कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल बटन को भी प्रेस कीजिए, ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, thank you very much for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye and happy gardening. Thank you दोस्तों।